हाई फ्रेंड्स आज आप लोगों के साथ मैं सेयर कर रही हूं एक स्ट्रीट फूट की रेसिपी स्ट्रीट फूट का नाम आते ही मुंबई सहर जरूर आता है मुंबई सहर जितना अपनी वॉलिवूट के लिए फेमस है उतना ही ये स्ट्रीट फूट के लिए भी काफी फेमस है ये जो रेसिपी मैंने बनाई है बहुत ही सिंपर और बहुत ही स्वादिश्ट है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं रेसिपी मसाला पॉप एटीज बनाने के लिए मैंने लिए ये चार मीडियम साइज के आलू और अब इसको बॉयल करूँगी तो उसके लिए मैंने हाफ लीटर पानी को गरम किया है और उसमें थोड़ा साल्ट एट कर दिया अब इसको मैंने कवर कर द देखिए मैंने सारे आलू को अब छिलका उतार लिया और इसके इस तरह से काट करके छोटे-छोटे टुकरों में कर लूँगी और इसको मैं पानी में डालते जाओंगी ताकि इसका स्टार्ज जो है एक जगह इकठा ना हो नहीं तो आलू काटके रखो तो वो काला पड़ है आलू को एट कर देंगे और उसके बाद इसको हलका से चला देंगे और इसको फिर से कभर कर देंगे अब आलू बोईल होएगा तब तक दूसरा काम करते हैं पाउ के लिए मसाला ये चटनी बनाना है तो इस तरह से मैंने थोड़े से सूखी मिर्च 10-15 लिये हैं उसको इ इस तरह से मैंने सारे मिर्च से सीड निकाल करके इसको डी सीड कर लिया इस तरह से बीज निकाल लिया और अब ये मिर्च को भी बोईल करना है चटनी बनाने के लिए अब एक इस तरह से मैंने गार्लिक का वो पूरा लिया है और इसको पीछे से इस तरह से काट देने से अ तरह से मिड़ को मैंने तयार कर लिया चटनी के लिए अब अलु क Watch a कवर हटा करके चेक करेंगे अलु बॉयल हो रहा है इसको इस तरह से मैंने निकाल करके चेक किया अभी और थी बॉयल होना है अलुसे पूरी तरह से बॉयल नहीं हुआ है फिर से इसको कवर कर देंगे और दूसरा पैन में भी पानी गरम करेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी लिया है मैंने छोटा सा पैन लिया है उसमें जो यह मिर्च था उसको बॉयल कर लेंगे एक मिनट के लिए अब पानी गरम हो गया उसमें मिर्च एड़ करके मैंने इसको भी बॉयल कर लिया अब मिर्च बोल होने के बाद गैस का फ्लेम आफ करके मैंने इसे उतार लिया और अब इसको पानी से छान लेंगे इस तरह से मिर्च को भी मैंने छान करके अलग कर लिया अब इसका पेस्ट बनाना है गारलिक के साथ इधर मैंने आलू जो रखा था बोल होने के लिए वो भी अच्छे से बो'm हो गया से बारा से बंद्रे मिनिंट लगे आले बोईल होने में अब इसको गैस कर्के मैंने उतार लिया और पानी से इसको छॉण लेना है अलू को आलू को पानी में छोड़ने से फिर आलू लिसलिसा हो जाता है इसलिखे फटाफट इसको चान करके हलका ठंडा कर लिया और पोटेटो मैसर से इसको मैंने अच्छे से मैस कर लेना है पूरे अच्छे से मैस कर लिया मैंने आलू को अब आलू मैस करने के बाद ये जो मिर्च था उसकी चटनी बनानी है तो ग्राइंडर जार में मैंने ये लहसर और मिर्च को मिला करके इसमें थोड़ा सा पानी एट किया और इसका एक स्मूथ पेश्ट बना लिया अब इसको निकाल लेंगे किसी भी बाउल में मैंने चटनी मैं छोटी सी कढ़ाए लिए मैं तेबल स्पून मैं और इस में तयार पेश्ट को maintenance कर देंगे अब तेल के साथ पेस्ट को फ्राइं करेंगे में तेस्ट एक और उसके बाद इसमें अश्ञ अच्ugen सी साल्ट ली है norm है और इसके बाद इसमें एड किया है मैं Neighण से तीन मिनट तक इसको फ्राइ करने के बाद इसमें मैंने डाला है वन टी स्पून भुना जीरा का पॉर्डर और इसके बाद इसको अच्छे से इसके साथ भी मिक्स कर लिया अब गैस का फ्लेम आफ कर देंगे इस तरह से यह चटनी तैयार हो गई अब इसमें मैंने मिक्स किया है वन टी स्पून नीम्बू का रस इससे चटनी का टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा और नीम्बू डालने से तीखापन कुछ कम हो जाएगा अब चटनी को बॉल में निकाल करके रख लेंगे इस तरह से मैंने चटनी को भी निकाल लिया गरम करेंगे और इसमें एट करेंगे टू टेबल स्पून वेजी टेबल ओयल जब अच्छे से गरम हो जाएगा तब इसमें एट करेंगे छोटी चमच जीरा साबुत जीरा लिया है मैंने और इसमें एट कर देंगे दो हरी कटीवी मिर्च जिसका की मैंने पहले से भीज निक लिया है और अब इसके बाद इसमें एट करना है 1 टीइ स्पून ग्रेटेड जिंजर को अच्छे से पकायाएंगे जब जिंजर के पकने की खुस्बू आ जाएगी तब इसमें एट करना है आलू जो बोयल करके मैस करके रखा था उसको इस तरह से मैंने इसमें आलू को एट क कर दिया अब इसमें डाला है मैंने बिल्कुल थोड़ी सी नमक दो चुटकी नमक लिया है और दो चुटकी हल्दी डाला है मैंने इसमें ज्यादा मसाला कुछ भी नहीं डालना है और अब 1 टीइ स्पून मैंने गरम मसाला डाला है इसके साथ आलू को अच्छे से मिक्स कर सबी मसालों के साथ आलू को थोड़ा सा फ्राय करेंगे दो से तीन मिनट तक मैंने आलू को फ्राय कर लिया अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे इस तरह से देखिए आलू का मिक्स्चर तैयार हो गया अब इसमें एट करना है बारी कटा हुआ हरा धनिया जिससे कि इसका स्व बहुत ही बढ़ जाएगा यह बहुत ही अच्छे से डालना है मैंने एक मुट्टी भर करके पूरा धनिया डाला है फ्रेस धनिया की खुस्बू बहुत अच्छी आ रही है इस तरह से आलू का मिक्स्चर तैयार हो गया पैटीज के लिए बहुत ही कम मसाले वाला यह आलू क का पैटीज बनेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा अब थोड़ा सा मैंने आलू का मिक्सर ठंडा किया और इस तरह से इसके जितना भी बड़ा मुझे पैटीज बनाना है उतना आलू लेंगे और इस तरह से उसको हतेली पर गोल गोल करकर के हलका सा दबा इस तरह से सारे आलू के पैटीज बनाने है अब जितना मिक्सर मैंने लिया था उसमें इसी तरह से करके मैंने सारे आलू के पैटीज बना लिये एक एक करके सारे पैटीज बन गए और साथ आलू के इस तरह से टिक्की तयार हो गई अब एक फ्राइंग पैन को गरम करेंग और उसमें डालेंगे 1 टी स्पून बटर और जब बटर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब उसमें एट कर देंगे ये आलू की टिक्की अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है दोनों ही तरफ से इसको सेख ना है इस तरह से सारे आलू टिक्की को मैंने दोनों ही तरफ से शेख लिया और ये गोल्डन ब्राउन जब हो गया तब इसको इस तरह से निकाल लेना है अब आलू की टिक्की भी रेडी हो गई चटनी भी तयार है अब पाउ लेंगे और जितना भी हमें बनाना है गर्मा गरम उसक करना है और बस मसाला पैटी पहुत तयार हो जाएगा अब इस तरह से एक फ्राइंग पैन को फिर से गरम करेंगे और उसमें एट करेंगे बटर मैंने वन टी स्पून बटर एट किया है उसके साथ ही इसमें डाल देंगे वह चटनी गार्ली का बनाके रखा था वन टी स्प इसको बटर के साथ अच्छे से लोगाा ओं करने के बाद ऐसे में एट कर देना है थोड़ा सा चौप धन्या और इसको भी इस तरह से मिला लेंगे अब धन्या जब मिल जाएगा अब इसमें कर देंगे पॉष पाहो अच्छे से मसालों लपेट ना है लपेटना है तो इस नए छटनी बची पयन में उससारे इसको इसमें अच्छे से कोट कर देंगे इसंदा से दिशा अब इसमें डालेंगे आलू की टिकक्षां एक ने डाल दिया अब इसके ऊपर से मैंने डाल ज़या है इस तरह से कट करके रक्षा भीलकूल ही लाल लाल टमाटर लेने हैं tissue और उसके बाद ईये चॉप्ड जो तो मैंने अनियन रखा है, उसको भी इस तरह से खुब सारा अनियन डाल देंगे, इसके साथ ही चॉप्ट कोरियेंडर लीप्स डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही दूगना हो जाएगा, हलका पॉभाजी का मसाला मैंने उपर से स्प्रिंकल कर दिया, अब इसमें ड लिए, यह बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, जरूर ट्राइ कीजिए, और बहुत ही सिंपल सी रेसीपी है, इस तरह से मसाला पॉप एटीज तयार है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंश थैंक्यू, बाबाई, मिलते है अगली वीडियो में